हेलो दोस्तों मैं हर्पे सिंग एक वार फेतो दोड़ा स्वागरा कर दा हां प्रफेसर ट्यूब यूट्यूब चैनल दे विच तो दोस्तों जिद्धा कि तुसी जान दे हो एह है वीडियो अडेटिंग फॉर बेगिनर सीरीज दा पार्ट 3 अपनी लास्ट वीडियो विच म विच असी टाइम लाइन अथा मेन्यू बार दे अलग अलग ओप्शन्स बारे इनफोर्मेशन लवांगे सो बिना टाइम वेस्ट केते सिखन दी शुरुवात करते हां वापस आ चुके हम उन मैं टाइम लाइन दे बाकी बचे ऑप्शन्स बारे इन्फोर्मेशन देवांगा जिद्दा कि तुछ देख साकते हो टाइम लाइन दे टॉप लेफ्ट कॉर्नल ते कुछ ऑप्शन्स ने जो दोसी अपना कर्सर उना दे उपर लेके जाओगे ता उना आता नाम तो उना कम उन्योंदर कम उथे ओपर डिस्प्ले हो जाएगा में पहनले उस्प्शन दोई नियुपर कर दे जाना है उस दिस्प्ले हो जानता है जैदो तुछ जैस सिक्ष्प करेएट करते हो तोस्य Ox Madison City वेच दोस दारे अप्शन मिलेगी पहली अप्शन है तुसी उसनों ऐसा क्लिप लेके जाना चाहिए हो जहां उस विच अलगला क्लिप्स होने चाहिए देने इस तो बाद दूसरी अप्शन है स्नैप इस शॉटकट है एस स्नैप एक मैगनेट और चुमब की तरह कम करता है और तुसी देशा इस टाइम यह ओन है सोच जी में कि फर्स्ट क्लिप नूं मैं किते भी मूव करता है वह एक प्रॉपर काट दे ओपर जाके एटेच हो जानदा है पर जदो यह ऑप्शन बंद हुंदी है तो तुसी फर्क देख सकते हो इस नूँ एक प्रॉपर जगा दोते सेट का देके र तीसरा ओप्शन है लिंक्ट सिलेक्शन इस दी एक इजांपल मैं तो दिखा देना है जिए कि मैं थे एक क्लिप लेके आया है इसनों टाइम लाइन त लेया होने है अगर मैं एस क्लिप दी ओनली वीडियो या ओडियो नोहीं ट्रिम करना चौना ता एस ओप्शन दी मैंनो इसनों बहुत जरूरत होएगी इससे लिए मैं कीबोर्ड ते आल्ट प्रेस करके रखांगा और अगर मैं वीडियो या ओडियो नों ट्रिम करना चौना तो उसनों मैं राइट साइड नों मूव कर दमागा तो तुसी देख साथ हो यह थे ओली वीडियो पाड़ ही ट्रिम मारकर इससा सौर्टकट है है मारकर किसे भी पॉइंट रूं हाइफलेट करन दे कम मौनदा है अगर मैं चौना र supplementsώ करते मैं कोई पॉइंट लगाना चौना और जिस वीडिया चंशके उपर मैं बाद वेजर करना चौनाँ तहह उथे में मारकर एड़ कर सकता है तुछी द सो लास्ट ऑप्षिन है टाइम लाइन डिस्प्ले सेटिंग्स जो में इस उपर क्लिक कर दा हां तैथे काफी सारे होर ऑप्षिन्स ओपन हो जान देने सो इना नो तुसी अपने एकॉर्डिंग आन या ओफ कर सकते हो तुसी देख साते हो हर एक ऑप्षिन दा अपना अलग काम होंदा है जान नीचे तुसी अपने जाबना वीडियो ते ऑडियो हैडर नो कस्टमाइज भी कर सकते हो तो दोस्तों एसी टाइम लाइन बारे इंफोर्मेशन तो दोस्तों टाइम लाइन तो बार उनसी गल करांगे मेन्यू बार भी तो सब तो उपर है मेन्यू बार किमे के तुसी जान दे हो हर एक मेन्यू देविच बहुत सारे ऑप्षिन्स हुन देने तो दोस्तो प्रीमियर दे विच बहुत सारे मेन्यू ने पर इना सारे आंबारे जानकारी नहीं दिती जा सकती तो मैं उना मेन्यू से बारे ही दसांगा जेड़ी साधी एडिटिंग विच हेल्प कर देने तो सब तो पहला चाल दे हां फाइल मेन्यू विच फाइल मेन्यू उन्यू होंदा है जिस विच तो आड़े परजेक्ट और तो आड़ी फाइल ना रिलेटर सारे बेसिक मेन्यू अवेलिबल होंदेने सब तो पहला ओप्षन है न्यू दा न्यू दे बिच न्यू परजेक्ट मियू सीक्वेंस न्यू फाइल न्यू टाइटल्स और नीचे चिन्ने वी ओप्षेंस तानु दुखाई दे रहें हैं तुसी इस सारियां फाइल्स क्रेट कर सकते हो आते इना ओप्षेंस से देना इनारे शॉटकट कीजी मेंशन किते गए तो चल दे हां ओपन परजेक्ट जो भी तो हरड़ें प्रोजेक्ट बने होई हैं तुसी उसनों उपन कर सकते हो ओपन रिसेंट जो भी तुसी रिसेंटली जीना प्रोजेक्स ते उत्ते तुसी कम कीता होगा वह सारे तो अटी स्क्रीन देऊ पर दिखाई देंगे तुसी वहना विच्छों कोई भी ओपन कर सकते हो नीचे हैं क्लोज और प्रोज प्रोजेक्ट अगर तुसी पूरे इस प् क्लिक कर सकते हो दयने हैं से और सेव एस उसतों थले हैं सेव कॉपी अगर तुसी चोंदे हो इस प्रोजेक्ट दी पूरी ही एक और कॉपी बणा दिती जावे तक तुसी इसनों सेटिंग इस वार आप फिर उसतु है कैप्चर फिर नीचे है इंपोर्ट इंपोर्ट मतलब होंदा है फाइल्स नो प्रीमेर प्रोदे वेच लेके होना सब तो पहले वीडियो वेच फाइल्स नो इंपोर्ट करना बारे टाइम लाइन टेक्लिक अधा देन एक्सपोर्ट पर जाके मैं क्लिक करूंगा मीडिया उपर उसी देख साथ हो एक्सपोर्ट सेटिंग डी विंडो ओपन हो जावेगी इस विंडो आ काम हो दा है जो भी तुसी टाइम लाइन दो पर क्रेड किता है उस दा रेंटर करना या आउटपुट करना विंडो बाले पूरी इंफोर्मेशन और वाली है वीडियो विच शेर किती जावेगी तुसी देख साथ हो अगला ऑप्शन है गेट प्रॉपर्टी इस ऑप्शन नाल तुसी किसे फाइल दी प्रॉपर्टी देख सकते हो अगे है प्रजेक्ट इस दोई तुसी अपने प्रजेक्ट दी सेटिंग देख साते हो या उस भी चेंज इसका सकते हो जिमें की पेली है वीडियो रेंटरिंग एंड प्लेवेग इस ते तो अनुपता लागदा है वीडियो जो रेंटर हो रही है और जो प्लेवेग तानु दिख रहा है वो ओन बाला ओप्शन होनदा है स्क्रैच्ट डिस्क्रैच्ट डिस्क होनदा है तो हड़ा प्रजेक्ट इते सेड़ है तो घटे उथी ते किन्नी स्पेस और फेल है नेक्स्ट ऑप्शन है प्रोजेक्ट मैनेजर अगर तुसी अपने प्रोजेक्ट दी एक नवी कॉपी अपने पीसी विच किसे होवर लोकेशन ते सेव करना चौन दे हो तो तो आन्नो एक ओप्शन दी लोड पावेगी इस दी हेल्पना तुसी एक नवी कॉपी क्रेट कर सकते हो तो सब तो नीचे ओप्शन होंदा है एक्जिट या क्लोज करना दा दूसरा मेन्य हुए एडिट मेन्यू एडिट मेन्यू विच अंडू रीडू कट कॉपी क्लियर करना सिलेक्ट सिलेक्ट ओलना सारिया फाइल सिलेक्ट हो जाण गया अगला ऑप्शन होंदा है फाइंड अगर तुसी अपनी टाइम लाइन देविच कोई भी फाइल लबना चाहिए ता यह उप्शन यूज कर सकते हूँ उस तो नीचे उप्शन होंदा है ती टाइम लेंड विच नहीं यूज हो रही है उनना नू रिमूव कर देंदा है यह उप्शन बहुत ही यूजफुल है नीचे है टीम प्रोजक्ट फिर होंदा है कीबोड शॉटकट इस विच तुसी प्रीमिर प्रो दे जिनने भी ऑप्शन ने उनना दे कीबोड शॉटकट नू चेंज यह जीना ओप्शन से कोई कीबोड शॉटकट अवेलवन नहीं है तुसी उननों क्रेट कर सकते हो लास्ट वाड ऑप्शन होंदा है प्रेफरेंस इस पीर इस तुसी सोट वे दी अपीरेंस नों अपने कोडिंग चेंज कर सकते हो नीचे है और यो सेटिंग पोर भी बहुत सारे ओप्शन से यह तो हटी नीड दे अकॉर्डिंग यूज किते जा सकते नहीं तीसरा मेन्यू है क्लिप इस ता कम जादा तर किसे भी कले क्लिपते विच चेंजिस करना होंदा है जुमें कि तुसे उसने रीनियम करना चांते हो उस दा सब क्लिप बना सक करते हो उस दे वीडियो ऑप्शन अगला है स्पीड डॉरेशन मतले कि उसी स्पीड तेज या स्लो करना रेंडर एंड रिप्लेस अगर तुसी चौनते हो इस क्लिप नो मैं किसे दूसरे क्लिप देना रिप्लेस कर दमा जनरेट ओडियो वेफॉर्म सब तो लास्ट थे हैं अगर अगर मैं इस क्लिप देखनों मिल देने दरें। चौथा option है sequence चौथा menu है sequence sequence देविच पहला ही option है sequence setting जो मैं sequence सब्सक्राइब पहले वीडियो विच क्रेट किता सी मैं उस ही sequence देविच कम करता हा रहा हा अगर तुसी अपनी sequence देविच कुछ changes करना चाहूं देव ता इस option देविच जाके कर सकते हो जेवें के दूसे अपने वीडियो दा frame size frames per second audio changes अपने recording कर सकते हो नीचे पोरी वह सारे options ने render in and out इस दा मतलब होंदा है कि timeline देओ पर जिनने वी clips है वो त्वाननों render करके दिखा देगा कि इस दा मतलब होंदा है timeline दे ओपर जिनने वी clips पहने वो तुहांनों बिना export किते software दे वीच ही preview करनों मिल देने नीचे देख साथ हो render in to out render selection render audio नीचे हो भी बहुत सारे options ने सब तो नीचे देखा जा सकता है make sub sequence जो में इस देखनों मिल सकता है same sequence दा ही एक four sequence बनके त्यार है उस दो नीचे तुछ देख साथ हो add और delete tracks इसना मतलब होंदा है कि audio या video दे उपर तुछी नवे tracks add या delete कर सकते हो तो अगे मुग करते हैं अपने पंजमे मैन्यूवल जो क्या है marker इते हैं mark in out mark clip mark selection अगर mark in ते क्लिक करते हां तो इते एक starting point बन जानदा है मैं timeline ते अगे उपर तुछी देख साथ हो मैं जिनना portion select करना चौनदा है उनना portion ही mark कर देंदा है सो मैं इनने portion भी export कर सकता है अगला option है mark clip जिस clip दे उपर भी तो अड़ा timeline indicator हो वेगा उस clip नो तुसी mark कर सकते हो या तुसी किसे भी clip नो mark कर सकते हो नीचे है mark selection अगर मैं तो selection करके उसमें mark कर देंदा है तरह ले है go to in go to out जो भी तुसी mark in and mark out point लगाए होंगे उनना दे उपर लेके जाएगा नीचे है add marker चुमें के तुसी timeline दे उपर पर पिलना भी यह option देख चुके हो नीचे है उस्तों के है go to next marker और go to previous marker उस्तों अगला है graphics menu यह menu graphic workspace विच कम कर दोए बहुत useful हुंदा है उस्तों अग्य है windows menu windows menu विच सब तो पहला यह option है workspace था जे में कि मैं अपनी लास्ट वीडियो विचे explain किता है अपनों इस दे विच अलग लग workspaces देखनों मिल दिया ने इना अलग लग workspaces विच अपना अलग लग कम होंदा है तो work spaces ते नीचे तुसी सब्सक्राइब काफी सारे हो ओप्शन से सो मैं किसे भी मेन्यों ते क्लिक कर दा है तुसी उन देख साकते हो मैं हिस्ट्री ते क्लिक की तसी ते हिस्ट्री बाड़ा एक नवी पैनल ओपन हो गई है लास्ट मेन्यों होंदा है help अगर तुसी कोई भी help चाहन देखो ते तुसी इस option देख आगे help ले सकते हो कि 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 अच्छे अच्छे है